आ गई kahani train. ये ट्रेन रोज रुकती है नए स्टेशन पर, मिलाती है आपको एक नई कहानी और कई नए किरदारों से। तो सब सवार।
आज की हमारी कहानी है अपना बसेरा है भला और इसे लिखा है मनोहर चमोली ने। एक दिन मेंढक को न जाने क्या सूझा। उसने लंबी छलांग लगाई और पानी से बाहर आ गया। वो चिल्लाया, पानी में रहना भी कोई रहना हुआ? हमेशा गीले रहो, अपने लिए नया बसेरा खोजता हूं। वो एक गुफा में जा पहुंचा। गुफा में शेर था। मेंढक शेर से बोला, आपका बसेरा बढ़िया है। शेर इतराया, कहने लगा, तुम चाहो तो यहां रह सकते हो। मेंढक गुफा में रहने लगा, लेकिन वो कुछ ही देर में उकता गया। शेर गुर्राता जो रहता था। मेंढक आगे बढ़ गया। वो एक बिल में जा पहुंचा। बिल में चूहा था। मेंढक चूहे से बोला, वाह वाह, आपका बसेरा तो बढ़िया है। चूहा इतराया, कहने लगा, तुम चाहो तो यहां रह सकते हो। मेंढक रहने लगा, लेकिन वो कुछ ही देर में उकता गया। चूहा कुछ ना कुछ कुतरता रहता था, इधर उधर दौड़ता रहता था। ये क्या, सांप को अपनी ओर आता देख मेंढक बिल के दूसरी ओर से निकल आया। मेंढक हांफता फुदकता हुआ आगे बढ़ गया। उसे एक गौरैया मिली। मेंढक बोला, वाह, आपका बसेरा तो बहुत बढ़िया है। गौरैया बोली, तुम चाहो तो यहां रह सकते हो। मेंढक बोला, ठीक है, मैं बहुत थक गया हूं, अभी नहाकर आता हूं। मेंढक नहाकर आया तो गौरैया का घोंसला भीग गया। गौरैया के बच्चे चींची करने लगे। गौरैया दाना लाती तो भी चींची करते। मेंढक को परेशानी होने लगी। गौरैया से विदा लेकर वो फिर से पानी में जा घुसा। मेंढक कहने लगा, अपना बसेरा सबसे अच्छा है। अब मेंढक बाहर कहीं भी घूमने जरूर जाता है, लेकिन लौटकर जल में वापस आ जाता है।
आशा है ये कहानी आपको पसंद आई होगी। ये कहानी आपके लिए लाए rekhta, नई धारा और pratham.